हेलो डियर लर्नर्स, आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे English ग्रामर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ को। हम ऐसे कह सकते हैं कि ये जो आज यूज़ हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये English के one of the most important and most complicated uses में से एक है। देखिए, होता क्या कि कुछ लैंग्वेज के, कुछ ग्रामर के यूसेस ऐसे होते हैं जो एक सिंपल कॉन्सेप्ट पे बेस्ड होते हैं। एक सिंपल कॉन्सेप्ट आपको जानते हो, आपको क्लियर है, तो आप उसके यूसेस जो होते हैं उनको समझ लेते हो या उन पे बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं आप उनको सॉल्व कर लेते हो। लेकिन कुछ यूसेस ऐसे होते हैं लैंग्वेज के जिनको समझने के लिए आपके एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, क्योंकि उन यूसेस पर एक से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स, एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स एक साथ काम करते हैं, मतलब कॉम्प्लिकेटेड होते हैं यूसेस। ऐसे यूसेस को हम कहते हैं कॉम्प्लिकेटेड यूसेस। ये जो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये यूज एक ऐसा ही यूज है लैंग्वेज का जिसको समझने के लिए या जिस पे बेस्ड पेपर में क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व करने के लिए आपके एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होने चाहिए वो मैं पहले आपको समझा दूंगा, फिर उसके बाद में हम उस यूज को डिस्कस करेंगे डिटेल में और उस पर बेस्ड एक अच्छे खासे मतलब क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस करेंगे। लेकिन उससे पहले at the very beginning of this video मैं आपके लिए एक मैसेज, मतलब आपके लिए एक इन्फो है कि अगर आप उन लर्नर्स में से हैं जिनके लिए मैं वीडियोस बनाता हूं, मैं I call them true learners of English language. Actually होता क्या है कि कुछ हमारे English के लर्नर्स ऐसे होते हैं जो English को याद करके सीखते हैं। कोई बात उन्होंने पढ़ी या कहीं पे सुनी तो याद कर ली, या प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उनके आंसर्स याद कर लिए। कुछ ऐसे होते हैं जो याद नहीं कर पाते हैं जब तक वो चीज़ों को समझ ना लें। तो अगर आप उनमें से हो जो चीज़ों को याद करने से पहले उनको समझना चाहते हो, ठीक है, और समझना पसंद करते हो, लॉजिक्स ढूंढते हो हर एक चीज़ के, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। There is a very important message for you at the end of the video. Okay, तो वो मैसेज क्या है वो मैं आपके साथ में वीडियो के एंड में आ, मतलब आपको डिस्क्लोज करूंगा मैसेज क्या है। अभी फिलहाल में हम आते हैं अपने क्वेश्चंस पे, ठीक है। अभी आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है S एक S C S zero one four prepositions, ये क्या है अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैं बता देता हूँ। आ, हमने क्या किया कि ये जो लॉकडाउन में हमें टाइम मिला उस सब में कि जो पूरी English ग्रामर है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक basic fundamental uses and concepts of grammar और दूसरा जो एडवांस्ड यूसेस हैं या जो बेसिक या कॉम्प्लिकेटेड यूसेस हैं जिनमें से एक हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। तो इनको हमने कहा SUPER CONCEPTS, और उनको मैंने मतलब अपना ऑर्डर कर रखा है, उनको बनाया है। तो ये उन्हीं कॉन्सेप्ट्स में से एक कॉन्सेप्ट है जो मैं आज आपके साथ में शेयर कर रहा हूं यहाँ यूट्यूब पर।
तो ये उसका ऑर्डर है, मतलब एक्चुअली जो कॉन्सेप्ट्स हैं तो उसमें ये कॉन्सेप्ट फोर्टीन्थ नंबर पे है मेरे सिलेबस में और प्रेपोजिशन से रिलेटेड है। वैसे तो मैं आपको बता चुका हूँ कि ये जो यूज़ है ये मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर होंगे तब आप समझ पाओगे, बट मेनली ये प्रेपोजिशन का कॉन्सेप्ट है, तो ये प्रेपोजिशन की कैटेगरी में इसलिए यहाँ पे लिखा गया है। आज ये स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप देख रहे होंगे बोर्ड पर एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, हालांकि स्टेटमेंट है, ये एक्चुअली एक क्वेश्चन है। हमें इसको पढ़कर ये समझना है कि ये लिखा गया स्टेटमेंट जो है ये सही है या गलत है। The first thing that we have to do. The second thing, if it is not a correct statement then why. ठीक, कि अगर ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है तो क्यों नहीं करेक्ट है, and how can we correct it. तो तीन बातें हैं जो हमें समझनी है। पहला, क्या ये लिखा गया स्टेटमेंट सही है या गलत है। दूसरा, अगर ये गलत है तो क्यों गलत है, और तीसरा, अगर ये गलत है तो हम इसे कैसे सही कर सकते हैं, क्या करना पड़ेगा जिससे कि ये सही हो जाए। ये तीनों क्वेश्चंस जो है पहले आप खुद से पूछें और इनके आंसर ढूंढने की कोशिश करें। अब मैं समझाना शुरू करता हूं, ध्यान इधर दें। देखिए, ये जो जो कॉन्सेप्ट है जिस पे बेस्ड क्वेश्चन है, और जब वो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ जाएगा। मैं वो आपको समझाता हूं कि इस क्वेश्चन को समझने से पहले आपको क्या-क्या बातें पता होनी चाहिए। तो अगर आपने इंग्लिश बेसिक्स वगैरह क्लियर कर रखे हैं तो जो बातें मैं आपको बताऊंगा वो सारी आपको पहले से पता होंगी, नहीं पता है तो अभी आपका रिवीजन हो जाएगा ऑन the spot. ठीक है, जब आप इस सेंटेंस को ध्यान से देखेंगे तो सबसे पहले आपको करना यह है कि ये पता लगाना है कि लिखा गया सेंटेंस जो है ये सिंपल सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस है या कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। जिन बच्चों ने बेसिक्स वगैरह अपने क्लियर कर रखे हैं, बेसिक ग्रामर जिनके क्लियर है, वो जान गए होंगे ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। इसमें दो फाइनाइट वर्ब है हमारे पास, एक है अर्न और एक है स्टार्ट, और दोनों फाइनाइट वर्ब्स के अलग-अलग सब्जेक्ट्स हैं। स्टार्ट का सब्जेक्ट है you, earn का सब्जेक्ट है आई। तो आप यहां पर देखेंगे कि हमारे पास दो फाइनाइट वर्ब्स हैं इस सेंटेंस में और दोनों फाइनाइट वर्ब्स के सब्जेक्ट्स अलग-अलग हैं। तो अगर हमारे पास दो फाइनाइट वर्ब्स हैं, दोनों के सब्जेक्ट्स अलग-अलग हैं, तो इसका मतलब ये निकलता है कि हमारे पास दो क्लॉजेस हैं। अब अगर दो क्लॉजेस हैं तो जो क्लॉज हम बिना कंजंक्शन के लिखते हैं वो मेन क्लॉज होती है। जैसे कि I earn more than the amount, ये आपकी मेन क्लॉज है। That you start paying tax, ये आपकी सबऑर्डिनेट क्लॉज है। अब इसको हम सबऑर्डिनेट क्लॉज क्यों कह रहे हैं, इसको सारे बच्चे समझ लें। सबऑर्डिनेट क्लॉज हम इसलिए इसे कह रहे हैं क्योंकि उस दूसरी क्लॉज का जो कनेक्टिंग वर्ड है वो दैट है। दैट जो होता है वो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है, तो उसके साथ लिखी गई क्लॉज जो है वो सबऑर्डिनेट हो जाएगी। तो ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है, ये आपकी मेन क्लॉज है और ये आपकी सबऑर्डिनेट क्लॉज है।
ठीक है, अब आप बच्चे जानते होंगे, ज़्यादातर बच्चे इस बात को जानते होंगे कि जो दैट के साथ लिखी गई सबॉर्डिनेट क्लॉजेस होती हैं वो एडजेक्टिव भी हो सकती हैं, एडवर्ब भी हो सकती हैं, नाउन भी हो सकती हैं। होता क्या है कि जो दैट हमारा सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है उसके साथ में हम तीनों टाइप की क्लॉजेस यूज करते हैं। सबॉर्डिनेटिंग मतलब उसके साथ में रिलेटिव क्लॉजेस भी हम बनाते हैं जो कि एडजेक्टिव होती हैं, मतलब मॉडिफायर होती हैं। दैट के साथ में हम एडवर्ब क्लॉजेस भी बनाते हैं, adverb of purpose, adverb of result, ठीक है, और दैट के साथ में हम नाउन क्लॉजेस भी बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि जो दैट के साथ हमने क्लॉज लिखी है, क्लॉज है कैसी, ठीक है, ये नाउन क्लॉज है या ये एडवर्ब क्लॉज है या ये एडजेक्टिव है। तो अब देखिए सारे बच्चे जानते हैं कि नाउन क्लॉजेस वो होती हैं जो सेंटेंस में नाउन के तरीके से एक्ट करें। नाउन के तरीके से एक्ट करने का मतलब होता है जो कि या तो सब्जेक्ट हो या ऑब्जेक्ट हो। आप ध्यान से देखेंगे जो हमारी मेन क्लॉज है I earn more than the amount, ठीक है, उसमें हमें सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट कोई मिसिंग नहीं है जो हम नाउन क्लॉज यूज करें, तो ये नाउन क्लॉज नहीं है। अच्छा, अगर दैट के साथ में हम एडवर्ब क्लॉज लिखते हैं तो वो एडवर्ब क्लॉज या तो पर्पस को एक्सप्रेस करती है, वाई का रिप्लाई होती है, या रिजल्ट को रेफर करती है। ना तो ये किसी चीज का रिजल्ट है ना ये पर्पस है, तो ये आपके एडवर्ब भी नहीं है। ये एक रिलेटिव क्लॉज है। रिलेटिव क्लॉजेज एडजेक्टिव होते हैं एक्चुअली, ठीक है। तो ये एक रिलेटिव क्लॉज है जो कि मेन क्लॉज में लिखे गए नाउन द अमाउंट को रेफर कर रही है। जैसे हमने लिखा I earn more than the amount, तो अमाउंट के साथ द आर्टिकल लिखा है, तो द का मतलब we are talking about some specific amount. तो आप अमाउंट को डिफाइन या स्पेसिफाई कैसे कर रहे हो, तो ये बताने के लिए हमने क्लॉज लिख दी कि वो अमाउंट जिस पर आपको टैक्स देना पड़ता है या टैक्स देने की शुरुआत करनी पड़ती है, ठीक है। जैसे इनकम टैक्स के स्लैब्स होते हैं ना कि अगर आपकी एनुअल इनकम इतनी है तो आप टैक्स नहीं दोगे, और अगर आपकी एनुअल इनकम इतनी है तो आपको टैक्स अब देना पड़ेगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग में फाइव परसेंट होता है, फिर टेन परसेंट होता है, थर्टी परसेंट होता है, इस तरीके से टैक्स के अलग अलग स्लैब्स होते हैं, फिर सरचार्ज भी होते हैं। तो ये जो that you start paying tax हमने लिखा है ना, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज मेन क्लॉज में लिखे गए नाउन द अमाउंट का डिस्क्रिप्शन है, उसका मॉडिफिकेशन है। अब द अमाउंट नाउन है, ये उसका मॉडिफिकेशन है, तो ये क्लॉज पूरी एडजेक्टिव हो गई। जो सबऑर्डिनेट क्लॉजेस इंग्लिश में सेंटेंस में हमारे एडजेक्टिव का काम करती हैं वो होते हैं रिलेटिव क्लॉजेस, और उनका जो कनेक्टिंग वर्ड होता है जिसे आप कंजंक्शन कह रहे हैं, ठीक है, तो रिलेटिव क्लॉजेस का यहां पे समझ लीजिए मैं लिख देता हूं, ये एडजेक्टिव है, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव सबऑर्डिनेट क्लॉज का मतलब है relative clause, all relative clauses are adjective, आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे हमें ध्यान ही रखना है कि जो रिलेटिव क्लॉजेस होती हैं उनका जो कनेक्टिंग वर्ड होता है वो रिलेटिव प्रोनाउन होता है। हु, हुम, विच, दैट, ये आपके रिलेटिव प्रोनाउंस होते हैं। तो ये जो दैट है ना, ये रिलेटिव प्रोनाउन है। यहां तक आगे। अब रिलेटिव प्रोनाउंस जो होते हैं वो ऐसे वर्ड्स होते हैं जो सेंटेंस में कंजंक्शन के साथ में सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का भी काम करते हैं। रिलेटिव प्रोनाउंस जो होते हैं वो डुअल रोल में होते हैं, वो कनेक्टिंग वर्ड भी होते हैं, एज ए कंजंक्शन भी आप उनको जस्टिफाई करते हो, साथ ही साथ में प्रोनाउन होने की वजह से वो सबऑर्डिनेट क्लॉज में या तो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रोल में भी होते हैं।
अब यहां पर हम देखेंगे तो जो हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज है, इस क्लॉज का फाइनाइट वर्ब है स्टार्ट और उस फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट है यू, और उस फाइनाइट वर्ब का जो अपना ऑब्जेक्ट है वो एक नॉन फाइनाइट वर्ब जेरेंड है पेइंग, और उस नॉन फाइनाइट वर्ब जेरेंड का अपना एक ऑब्जेक्ट है टैक्स। ठीक है, टैक्स जो है वो पेइंग का ऑब्जेक्ट है, पेइंग जो है वो स्टार्ट का ऑब्जेक्ट है, स्टार्ट हमारी फाइनाइट वर्ब है, यू उसका सब्जेक्ट है। तो अगर हम देखें तो ये जो हमारा रिलेटिव प्रोनाउन दैट है वो यहां पर इस सेंटेंस में फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट तो हो नहीं सकता। ठीक है, पेइंग का भी सब्जेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि पेइंग का सब्जेक्ट यू हो जाएगा। ठीक, तो ये जो हमने दैट लिखा है या सब्जेक्ट नहीं है तो कम से कम ये ऑब्जेक्ट होगा, लेकिन ये ऑब्जेक्ट है किसका? फाइनाइट वर्ब का ये ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि फाइनाइट वर्ब का ऑब्जेक्ट पेइंग है। पेइंग जो नॉन फाइनाइट वर्ब है ये उसका भी ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता, पे ट्रांजिटिव वर्ब होती है लेकिन ये उसका भी ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि उसका ऑब्जेक्ट टैक्स है। बस यही मिस्टेक है। ठीक, तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या था, क्या ये सेंटेंस करेक्ट है इनकरेक्ट है? तो आंसर है ये इनकरेक्ट है। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन था कि भाई अगर ये इनकरेक्ट है तो क्यों इनकरेक्ट है? ये इनकरेक्ट इसलिए है क्योंकि हमने यहाँ पर दैट जो सबऑर्डिनेट क्लॉज लिखी है वो एक रिलेटिव क्लॉज है, क्योंकि वो मेन क्लॉज में लिखे गए नाउन का डिस्क्रिप्शन है। रिलेटिव क्लॉजेस का कनेक्टिंग वर्ड रिलेटिव प्रोनाउन होता है। रिलेटिव प्रोनाउन जो होता है वो कनेक्टिंग वर्ड होने के साथ साथ में एक प्रोनाउन भी होता है, तो वो सबऑर्डिनेट क्लॉज में प्रोनाउन के रोल में होता है। प्रोनाउन के रोल का मतलब ये होता है वो या तो सब्जेक्ट होता है या ऑब्जेक्ट होता है। अब अगर हम देखें तो ये जो हमारा दैट रिलेटिव प्रोनाउन है वो इस सबऑर्डिनेट क्लॉज में एज ए सब्जेक्ट या एज एन ऑब्जेक्ट जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, क्योंकि फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट भी लिखा है ऑब्जेक्ट भी लिखा है, नॉन फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों दे रखे हैं। तो बस यही मिस्टेक है। अब हमें इसको सही करना है। अब देखिए होता क्या कि अगर जो हमारे रिलेटिव प्रोनाउंस हैं वो मेन वर्ब के, जो हमारी फाइनाइट वर्ब होती है उसके सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ना हो तो वो प्रेपोजिशन के भी हो सकते हैं। सारे बच्चे ये बात जानते हैं कि जो <clears throat> नाउन्स या प्रोनाउंस होते हैं वो सेंटेंस में सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट के रोल में होते हैं। ठीक है, ऑब्जेक्ट जो होता है वो वर्ब का भी हो सकता है, प्रेपोजिशन का भी हो सकता है। अब हमें पता है कि जो हमारा रिलेटिव प्रोनाउन दैट है ये वर्ब का तो ऑब्जेक्ट है नहीं, ठीक है, वर्ब्स का तो अपने ऑब्जेक्ट मेंशन है सेंटेंस में, तो ये किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगा। प्रेपोजिशन मिसिंग है, अब वो प्रेपोजिशन हमें आइडेंटिफाई करनी है। अच्छा, बहुत से बच्चे होते हैं उनको प्रेपोजिशन वगैरह पढ़ा दी जाती है, लोग पढ़ा देते हैं, प्रेपोजिशन वगैरह फिक्स होती है, ऐसे बकवास ऐसा कुछ नहीं होता है। ठीक है, अब हमें प्रेपोजिशन आइडेंटिफाई करनी है कि भाई हम इस दैट को किस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनाएं, वो प्रेपोजिशन आपको ढूंढ के लिखनी है और तब ये सेंटेंस सही हो जाएगा। ठीक, अब प्रेपोजिशन का हम पता कैसे लगाएं, तो preposition depends on the context. Preposition depend करती है कॉन्टेक्स्ट पे, कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग हमें प्रेपोजिशन यूज करनी पड़ती हैं। अब देखिए होता क्या है कि जब हम कोई प्रेपोजिशन लिखते हैं तो उस प्रेपोजिशन के साथ में हमें उसका ऑब्जेक्ट भी लिखना पड़ता है। तो ये जो प्रेपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट एक फ्रेज तैयार होती है, ये फ्रेज मॉडिफायर होती है। मॉडिफायर होने का मतलब होता है या तो ये एडजेक्टिव या एडवर्ब के रोल में होती है। ठीक, प्रेपोजिशनल फ्रेजेस जो होती हैं वो या तो एडजेक्टिव होती हैं या एडवर्ब होती हैं। अब होता क्या है कि अगर हम प्रेपोजिशनल फ्रेज का यूज करें किसी नाउन या प्रोनाउन को आइडेंटिफाई करने के लिए तो वो एडजेक्टिव होती हैं, विच एवर काइंड ऑफ का रिप्लाई हो तो। अदरवाइज जो प्रेपोजिशनल फ्रेजेस होती हैं वो एडवर्ब होती हैं। जब प्रेपोजिशनल फ्रेजेस एडवर्ब होती हैं तो या तो ये एडवर्ब ऑफ टाइम हो सकती हैं, या ये एडवर्ब ऑफ प्लेस हो सकती है, या एडवर्ब ऑफ मैनर हो सकती हैं, या एडवर्ब ऑफ डिग्री हो सकती हैं, ठीक है, या एडवर्ब ऑफ टाइम हो गया, प्लेस हो गया, मैनर हो गया, फ्रीक्वेंसी टाइम में ही इंक्लूड हो जाती है, तो इस तरीके की होती हैं। पर्पस की भी यहाँ हो सकती हैं, एडवर्ब ऑफ पर्पस या रीजन हो सकती हैं। अब देखिए होता क्या है कि जो prepositional phrases adverb of time या एडवर्ब ऑफ प्लेस या एडवर्ब ऑफ मैनर या एडवर्ब ऑफ डिग्री या एडवर्ब ऑफ पर्पस के तरीके से एक्ट करती हैं, तो उनमें होता क्या है कि हम वही प्रेपोजिशन यूज करते हैं जो टाइम के लिए यूज होती हैं। जैसे टाइम के लिए हम प्रेपोजिशन यूज करते हैं ऑन, इन, एट, फ्रॉम, ठीक है, सिंस, ड्यूरिंग, एटसेट्रा, ठीक। प्लेस के लिए हम at, on, near, under, above, beside, from, to, etcetera इनका यूज करते हैं। मैनर के लिए हम बाय, विद, इन इनका यूज करते हैं, ठीक है। डिग्री के लिए हम टू, एक मिनट बच्चों, टू, बाय, एटसेट्रा इनका यूज करते हैं। पर्पस के लिए हम बेसिकली फॉर का यूज करते हैं, ठीक है, बिकॉज ऑफ भी आप लिख लीजिए, एटसेट्रा। तो हमें ध्यान यहां पर यह रखना है कि जब हम कभी किसी प्रेपोजिशनल फ्रेज को यूज करते हैं तो अगर वो प्रेपोजिशनल फ्रेज एडवर्ब के तरीके से यूज की जा रही है, क्योंकि सारी प्रेपोजिशनल फ्रेजेस मॉडिफायर्स भी होती हैं, मॉडिफायर ही होती हैं, वो या तो एडजेक्टिव या एडवर्ब के तरीके से यूज की जा रही होती हैं। अगर हम उनको एडवर्ब के तरीके से यूज करें तो या तो वो एडवर्ब ऑफ टाइम होंगी, एडवर्ब ऑफ प्लेस होंगी, एडवर्ब ऑफ मैनर होंगी, एडवर्ब ऑफ डिग्री होंगी, एडवर्ब ऑफ पर्पस होंगी। अगर वो एडवर्ब ऑफ टाइम है तो हम उनमें वही प्रेपोजिशंस यूज करेंगे जो टाइम के लिए यूज होती हैं। जैसे टाइम की preposition on, in, at, from, since, during ये यूज होती हैं। प्लेस की prepositions at, on, near, under, above, beside, from, to etcetera ये यूज होती हैं। मैनर के लिए बाय, विद या इनका यूज करते हैं। डिग्री के लिए टू, बाय का यूज करते हैं। पर्पस के लिए फॉर, बिकॉज ऑफ एटसेट्रा इनका यूज करते हैं। तो हमें ये प्रेपोजिशन यूज करनी पड़ेंगी। अब पता कैसे चलेगा कि कोई prepositional phrase adverb of manner है, प्लेस है या टाइम है, तो उसके लिए भी देखो मैं आपको समझा देता हूँ, वो तो और भी आसान है।
ऐसी प्रेपोजिशनल फ्रेजेस जो व्हेन को रिप्लाई करने के लिए सेंटेंस में लिखी जा रही होती हैं वो एडवर्ब ऑफ टाइम होती हैं। जो वेयर को रिप्लाई करने के लिए लिखी जा रही होती हैं वो एडवर्ब ऑफ प्लेस होती हैं। जो हाउ को रिप्लाई करने के लिए लिखी जा रही होती हैं वो एडवर्ब ऑफ मैनर होती हैं। ठीक है, जो टू व्हाट एक्सटेंट को रिप्लाई करने के लिए लिखी जा रही होती हैं, टू व्हाट एक्सटेंट या टू व्हाट रेंज, वो एडवर्ब ऑफ डिग्री होती हैं। ठीक है, जो वाई को रिप्लाई करने के लिए लिखी जा रही होती हैं वो एडवर्ब ऑफ पर्पस या एडवर्ब ऑफ रीजन होती हैं। तो हम ये देख लेंगे कि जो वहां पर हम प्रोनाउन के साथ में प्रेपोजिशनल फ्रेज बनाना चाहते हैं, क्योंकि ये तो कंफर्म है कि प्रेपोजिशन जो हमारा प्रोनाउन that है वो वर्ब का तो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट नहीं है, तो ये प्रेपोजिशन का ही ऑब्जेक्ट बनेगा। अब प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट लिखोगे तो ये प्रेपोजिशनल फ्रेज बन जाएगी, प्रेपोजिशनल फ्रेज बन जाएगी तो वो फ्रेज या तो एडजेक्टिव होगी या एडवर्ब होगी। तो या अगर वो विच या व्हाट काइंड ऑफ का रिप्लाई है तो वो एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव फिलहाल में हो नहीं सकती क्योंकि जो एडजेक्टिव अगर हम यूज भी करेंगे द अमाउंट के लिए तो उसके लिए हम पूरी क्लॉज को एडजेक्टिव बना के लिख चुके हैं, तो फ्रेज तो एज एन एडजेक्टिव यूज होगी नहीं। कहने का मतलब जो हम यहाँ पर प्रेपोजिशनल फ्रेज बनाएंगे वो प्रेपोजिशनल फ्रेज एडवर्ब का काम करेगी। एडवर्ब का काम करने का मतलब है या तो व्हेन का या वाई का या वेयर का या हाउ का या टू व्हाट एक्सटेंट का रिप्लाई होगी। अब जिसका रिप्लाई होगी उसके अकॉर्डिंग हम एक प्रेपोजिशन पिक करके यूज कर लेंगे। तो अब देखो होता क्या है, सेंटेंस का मीनिंग समझना पड़ेगा अब हमें। यहाँ पे लिखा हुआ है कि I earn more than the amount. The amount का मतलब सम स्पेसिफिक अमाउंट, कि मैं उस स्पेसिफिक अमाउंट से ज्यादा कमाता हूँ। कौन सा specific amount? You start paying tax, जिस पर आप टैक्स देना शुरू करते हो। अब देखिए हमें पता है कि मान लो ये एक इनकम है, ठीक, ये एक पर्सन है हजार रुपए कमा रहा है, ठीक है, मतलब एनुअली अगर हम देखें तो मान लेते हैं पचास हजार कमा रहा है, ये एक लाख कमा रहा है, ये पाँच लाख कमा रहा है, ये दस लाख कमा रहा है, ये बीस लाख कमा रहा है, ये चालीस लाख कमा रहा है, ये एक करोड़ कमा रहा है, ये दो करोड़ कमा रहा है, ये पाँच करोड़ कमा रहा है, ठीक है, एंड इसी तरीके से आगे आ गया। अब हम इसमें देखें कि ये जो अमाउंट है, ठीक है, यहां तक आपको टैक्स नहीं देना, आपकी इनकम टैक्स फ्री है। लेकिन जैसे ही आप इस अमाउंट को टच करते हो तो आप टैक्सेबल की कैटेगरी में जाते हो, आपको टैक्स देना पड़ता है। तो ये ध्यान से देखो, इस रेंज पे एक पॉइंट है, ये क्या है, पॉइंट है। यहां से ये स्केल शुरू हुआ और ये स्केल चलता रहेगा, लास्ट में कहीं जाके खत्म होगा, लेकिन पता नहीं कहाँ खत्म होगा, ठीक है। तो ये एक पूरा इनकम का स्केल है और इस स्केल पे एक ये पॉइंट है जो उस इनकम को डिनोट कर रहा है कि यहां पर अगर आप आ गए तो आपको टैक्स देना शुरू करना पड़ेगा। तो ये एक पर्टिकुलर पॉइंट है। ज्यादातर बच्चे ये बात जानते होंगे पहले से कि जब हमें किसी स्केल के पॉइंट को रेफर करना हो, जो पॉइंट किसी मूवमेंट का नहीं पॉइंट है, मतलब मूवमेंट के पॉइंट्स होते हैं एक्चुअली, उनके लिए फ्रॉम ए टू आता है, ठीक है। तो कोई भी पॉइंट जब हम रेफर करना चाहते हैं, चाहे वो पॉइंट इन स्पेस हो चाहे वो पॉइंट इन टाइम हो, तो उसकी प्रेपोजिशन होती है एट। तो हमें यहाँ पे प्रेपोजिशन लिखनी पड़ेगी एट, एट प्रेपोजिशन, ठीक है। अब ध्यान देना कि वो एट प्रेपोजिशन हम लिखें कहां पर, वो जो एट प्रीपोजिशन हमें लिखनी है वो कहाँ पे लिखें, तो हमें पता है कि उसका ऑब्जेक्ट तो रिलेटिव प्रोनाउन है दैट, तो हमें इसको दैट से पहले लिखना चाहिए एट दैट। लेकिन एक छोटा सा पॉइंट और सारे बच्चे जानते होंगे जिनके बेसिक्स क्लियर है, नहीं जानते होंगे मैं बता देता हूं कि दैट के साथ में लिखी गई जो सबऑर्डिनेट क्लॉजेज होती हैं या दैट के साथ जो लिखी गई रिलेटिव क्लॉजेज होती हैं वो डिफाइनिंग रिलेटिव क्लॉजेज होती हैं। और दैट जो होता है अगर वो कभी किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो तो वो प्रेपोजिशन रिलेटिव क्लॉज के एंड में लिखी जाती है, दैट से पहले नहीं लिखी जाती है। ठीक, तो ये जो दैट है ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, लेकिन वो प्रेपोजिशन हम इससे पहले नहीं लिखेंगे, हम रिलेटिव क्लॉज के एंड में लिखेंगे टैक्स के बाद में यहां पर। तो ये करेक्शन है, मतलब हमें ये सेंटेंस ऐसे लिखना पड़ेगा, I earn more than the amount that you start paying tax at, कि मैं उस अमाउंट से ज्यादा कमाता हूं जिस पर आपको टैक्स देने की शुरुआत हो जाती है। ठीक, तो ये जो दैट हमारा है ये उस एट प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अभी हमारा सेंटेंस सही हो गया, I earn more than the amount that you start paying tax at. फिर से एक बार मैं बता देता हूं, जैसा कि मैंने इस वीडियो के शुरुआत में ही आपको बता दिया था कि ये जो आज हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे या जो मैं कॉन्सेप्ट या जो यूज आपको समझाने जा रहा हूं ये कॉम्प्लिकेटेड यूजेस में से है। ये इंग्लिश के उन यूजेस में से है जिनको समझने के लिए आप एक सिंपल कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन को समझ या सॉल्व नहीं कर सकते, उसके लिए आपके एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। जैसा आपने देखा होगा कि ये जो एट यहाँ पर हमने लिखा है उसको लिखने से पहले हमने काफ़ी बातें डिस्कस की कि सेंटेंस कॉम्प्लेक्स है, कंपाउंड है या सिंपल है, क्लॉज कोऑर्डिनेट है या सबऑर्डिनेट है, अगर सबऑर्डिनेट है तो एडजेक्टिव है, एडवर्ब है या नाउन है, ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए। उसके बाद में ये जो रिलेटिव प्रोनाउन है ये फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट है या ऑब्जेक्ट है या किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अगर ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है तो वो प्रेपोजिशन के साथ जो प्रेपोजिशनल फ्रेज बनेगी वो एडजेक्टिव होगी या एडवर्ब होगी। अगर एडवर्ब होगी तो कौन से टाइप का एडवर्ब होगी, क्योंकि एडवर्ब के टाइप के हिसाब से फिर हमें प्रीपोजिशन पिक करनी पड़ेगी। तो इतने छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स थे, वो आपके अगर क्लियर होंगे तो आप ये बात समझ जाओगे, नहीं क्लियर होंगे तो फिर तो याद कर लो, क्वेश्चन याद कर लो, यही क्वेश्चन सेम आ जाएगा तो ऐड लिख देना, ठीक है। तो I hope ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। आगे बढ़ते हैं। There are two more questions for you. Practice अभी मैं शुरू नहीं करवा रहा हूं, अभी दो क्वेश्चंस और रिकॉल करने के लिए कॉन्सेप्ट को आप समझ जाएं। This is the number that one can find my Facebook profile. This is the number that one can find on my Facebook profile. अब हमें यह समझना है कि जो लिखे गए दोनों स्टेटमेंट्स हैं, ये दोनों स्टेटमेंट सही है या गलत है। दो स्टेटमेंट आप देख रहे होंगे यहाँ पर ए और बी, हमें ये पता करना है कि दोनों स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो देखो इनको फिर से समझते हैं। जैसा कि अभी आपको थोड़ा सा क्लियर हो गया बेसिक्स, तो आप समझ गए होंगे कि this is the number main clause है, ठीक है। That one can find my Facebook profile, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है।
ठीक, मेन क्लॉज में जो हमने नाउन लिखा है द नंबर, उसी नंबर को डिफाइन या डिस्क्राइब करने के लिए हमने सबऑर्डिनेट क्लॉज लिखी है। तो ये लिखी गई जो सबऑर्डिनेट क्लॉजेज हैं ये रिलेटिव क्लॉजेज हैं। रिलेटिव क्लॉजेज ऐसी सबऑर्डिनेट क्लॉजेज होती हैं जो कि एडजेक्टिव का काम करती हैं और मेन क्लॉज में लिखे गए नाउन या प्रोनाउन को जो कि उनका एंटीसीडेंट होता है डिस्क्राइब करने का काम करती हैं। हालांकि जरूरत नहीं है, रिलेटिव क्लॉज का मतलब एडजेक्टिव ही होता है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। ठीक, अब हमने क्या पढ़ा था कि जो रिलेटिव क्लॉजेज होती हैं उनका जो कनेक्टिंग वर्ड होता है वो एक रिलेटिव प्रोनाउन होता है। रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं हु, हुम, विच, दैट। ये जो दैट हमने यूज किया ये भी रिलेटिव प्रोनाउन होता है, तो इसने रिलेटिव क्लॉज बना दी। अब जो रिलेटिव प्रोनाउंस होते हैं वो अपनी क्लॉज में कनेक्टिंग वर्ड होने के साथ साथ में प्रोनाउन भी होते हैं, तो वो क्लॉज में या तो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रोल में होते हैं। अगर हम ध्यान से देखें तो ये जो हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज है इसमें हमने वर्ब लिखी can find. Can find verb का सब्जेक्ट जो है वो वन है, वन इंडेफिनिट प्रोनाउन होता है, वन का मतलब कोई भी, ठीक है। और इसका ऑब्जेक्ट है my Facebook profile. You can find, one can find my Facebook profile. तो अब अगर हम ध्यान से देखें तो जो हमारा रिलेटिव प्रोनाउन दैट है वो ना तो हमारी फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट हो सकता है ना ऑब्जेक्ट हो सकता है, क्योंकि दोनों ही ऑलरेडी गिवन है और जो कि सही भी है, ठीक। तो बस ये मिस्टेक है, मतलब इससे हमें ये कंफर्म हो गया कि सेंटेंस हमारा गलत है। फिर से मैं बता देता हूँ क्यों गलत है, क्योंकि जो हमने सबऑर्डिनेट क्लॉज लिखी है वो एक रिलेटिव क्लॉज है। रिलेटिव क्लॉज का कनेक्टिंग वर्ड जो होता है वो रिलेटिव प्रोनाउन होता है। रिलेटिव प्रोनाउन कनेक्टिंग वर्ड होने के साथ साथ में अपनी सबऑर्डिनेट क्लॉज में प्रोनाउन के रोल में भी होता है। अब अगर हम ध्यान से देखें तो इस प्रोनाउन दैट को हम सबऑर्डिनेट क्लॉज में इसका रोल स्पेसिफाई नहीं कर पा रहे हैं कि इसका रोल क्या है। ना तो ये सबऑर्डिनेट क्लॉज में लिखी गई फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट है, ना ये उसका ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो जब आप कोई नाउन या प्रोनाउन सेंटेंस में यूज करते हो तो वो या तो एज अ सब्जेक्ट या एज अ कॉम्प्लीमेंट या एज ए ऑब्जेक्ट यूज होता है। अब ये वर्ब का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है नहीं, कॉम्प्लीमेंट हो नहीं सकता क्योंकि लिंकिंग वर्ब नहीं है, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट ही होगा। अब ऑब्जेक्ट वर्ब का नहीं है तो प्रेपोजिशन का होगा, फिर प्रेपोजिशन फ्रेज बनेगी, प्रेपोजिशनल फ्रेज एडजेक्टिव एडवर्ब का काम करेगी। ये एडजेक्टिव काम कर नहीं सकती क्योंकि नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए हमने पूरी क्लॉज को एडजेक्टिव बना रखा है, तो ये एडवर्ब का काम करेगी। अभी किस तरीके का एडवर्ब होगा वो हमें पता लगाना है। ये जो एडवर्ब क्लॉज बनेगी वो इस सबऑर्डिनेट क्लॉज में वाई को रिप्लाई कर रही होगी, व्हेन को रिप्लाई कर रही होगी, हाउ को रिप्लाई कर रही होगी, किसको रिप्लाई कर रही होगी। जब हम ये जान जाएंगे तो हमें प्रेपोजिशन पिक करने में आसानी होगी, क्योंकि फंक्शन के अकॉर्डिंग ही प्रेपोजिशन पिक करनी पड़ती है कि आपको किस तरीके की रिलेटिव क्लॉज चाहिए, ठीक। अब देखिए ध्यान से देखिए, हाउ का रिप्लाई है, this is the number that one can find my Facebook profile. कि आपको किसी की फेसबुक प्रोफाइल ढूंढनी है तो या तो उसकी जो आईडी होती है वो आपको पता हो, ठीक है, या फोन नंबर, जिससे नंबर से भी हम ढूंढ सकते हैं। तो phone number is a tool, phone number एक टूल है जिसकी मदद से आप किसी पर्सन को फेसबुक पर ढूंढ सकते हो, उसकी ईमेल आईडी वगैरह से भी ढूंढ सकते हो, ठीक है, और फोन नंबर से भी ढूंढ सकते हो। तो हमें पता है कि ये हाउ का रिप्लाई है, हाउ कैन यू फाइंड, ठीक है, then you can find me with my number, number के साथ। तो जो टूल होते हैं जिनकी मदद से हम किसी काम को परफॉर्म करते हैं वो एब्स्ट्रैक्ट या मतलब चाहे वो कॉन्क्रीट हो या एब्स्ट्रैक्ट हो, कैसे भी, उनके लिए हमें प्रिपोजिशन लिखनी पड़ती है विद। तो जो दैट है ना, इसको हमें विद का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। अब मैंने आपको बताया कि दैट के साथ लिखी गई रिलेटिव क्लॉज डिफाइनिंग होती हैं, ठीक है। दैट रिलेटिव प्रोनाउन अगर प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगा तो वो प्रीपोजिशन रिलेटिव क्लॉज के एंड में लिखी जाएगी, ना कि दैट से पहले, ठीक। तो यहाँ पर हम नहीं लिखेंगे विद, विद हम लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। एक चीज मैं आपको और बताता हूँ, अगर यहाँ पे दैट नहीं होता और विच होता, विच भी रिलेटिव प्रोनाउन होता है, नंबर के लिए विच का भी यूज किया जा सकता है, तो हम इस विद को विच से पहले भी लिख सकते थे या बाद में भी लिख सकते थे। मतलब हम ऐसे भी लिख सकते थे this is the number with which one can find my Facebook profile, और ऐसे भी लिख सकते थे this is the number which one can find my Facebook profile with, ठीक। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो दैट रिलेटिव प्रोनाउन होता है इसके साथ में अगर कभी आपको प्रीपोजिशन यूज करनी है तो वो प्रीपोजिशन रिलेटिव क्लॉज के एंड में यूज करना, पहले नहीं। अब आप देखिए क्या हो गया, that one can find my Facebook profile का मतलब पता क्या हो गया, one can find my Facebook profile with this number. ये जो विद है ना, इसका ऑब्जेक्ट दैट है और दैट किसे रेफर कर रहा है, द नंबर को। तो ये हो गया one can find my Facebook profile with this number. यहां ये I earn more than the amount, ठीक है, you start paying tax at that amount. Next में आइए, नेक्स्ट में हम देखें यहां पर जो हमने लिखा that one can find on my Facebook profile, यहां पर आप देखेंगे जो ऑन है ना ये प्रेपोजिशन है, माई फेसबुक प्रोफाइल इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, कैन फाइंड हमारी वर्ब है, वन इस वर्ब का सब्जेक्ट है, और ये जो दैट हो गया वो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट हो गया कैन फाइंड का, ठीक है। अब देखो इसका मतलब क्या हो गया, that one can find on my Facebook profile, इसका मतलब ये हो गया कि इस नंबर को, दिस इज द नंबर, ये वो नंबर है जिसको one can find on my Facebook profile, जिसको कोई भी पर्सन मेरी फेसबुक प्रोफाइल पे ढूंढ सकता है। फेसबुक प्रोफाइल पे लोगों ने अपना नंबर वगैरह शेयर कर रखा होता है ना कि ये मेरा ईमेल आईडी है या मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है जिस पे आप मुझे कर सकते हो। ये सही हो गया क्योंकि इसमें जो हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है ना जस्टिफाइबल है, हम इसको कैन फाइंड का ऑब्जेक्ट मान लेंगे। यहां पे नहीं मान सकते थे क्योंकि उसका ऑब्जेक्ट माई फेसबुक प्रोफाइल दे रखा था, ठीक है। यहां पर ऑब्जेक्ट नहीं दे रखा है तो हम इस रिलेटिव प्रोनाउन को ऑब्जेक्ट मानेंगे। और इसका मतलब देखो क्या हुआ, one can find this number on my Facebook profile. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अंडरस्टूड मीनिंग्स, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो, चीजें क्लियर हो जाएं। इसका मतलब हो गया one can find my Facebook profile with this number. ये अंडरस्टूड मीनिंग है इस क्लॉज का। इस क्लॉज का अंडरस्टूड मीनिंग क्या है देखो, one can find the number on my Facebook profile.
ठीक, तो ये अंडरस्टूड मीनिंग्स होते हैं। तो यहाँ पे हमने इतनी देर में क्या सीखा कि जो हमारी रिलेटिव क्लॉजेस होती हैं, कई बार ऐसा होता है कि रिलेटिव क्लॉज का जो रिलेटिव प्रोनाउन है वो फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ना होकर किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है, and some time that preposition is missing. ये एक कॉन्सेप्ट है जिसपे बेस्ट पेपर में बहुत क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, आ जाइए। Now there are some practice questions. यहाँ पर कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं जो हम प्रैक्टिस करें। इनमें कुछ सही भी हो सकते हैं, कुछ गलत भी हो सकते हैं। मैं एक एक करके आपको समझाता हूँ। A contract can ensure that landlords carry out the works which they are responsible. अब यहाँ पे देखिए, which they are responsible, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज है, ये एक रिलेटिव क्लॉज है। Which relative pronoun होता है, ठीक है, ये एक रिलेटिव क्लॉज है। इस रिलेटिव क्लॉज में विच हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है, दे सब्जेक्ट है, आर लिंकिंग वर्ब है, रिस्पॉन्सिबल उसका कॉम्प्लीमेंट है। अब आप ध्यान से देखेंगे ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गई, ये इसका कॉम्प्लीमेंट हो गया, तो ये रिलेटिव प्रोनाउन क्या करेगा अब यहाँ पे, हम इसके रोल को जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे अब, तो यही मिस्टेक है। दे सब्जेक्ट हो गया, आर लिंकिंग वर्ब हो गया, रिस्पॉन्सिबल उसका कॉम्प्लीमेंट हो गया, बात कंप्लीट हो गई। तो ये रिलेटिव प्रोनाउन का रोल क्या है इस सबऑर्डिनेट क्लॉज में, ये गलती है कि अगर हम रिलेटिव प्रोनाउन यूज कर रहे हैं तो वो अपनी सबऑर्डिनेट क्लॉज में सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होगा, लेकिन हम ध्यान से देखें तो ये विच तो कुछ भी नहीं है। तो अगर ये फाइनाइट वर्ब का ना सब्जेक्ट है, ना ऑब्जेक्ट है, ना कॉम्प्लीमेंट है, तो फिर ये अब होगा प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। ठीक है, अब वो प्रेपोजिशन कहाँ है, ये मिस्टेक है। आप ध्यान से देखो तो प्रेपोजिशन कहीं नहीं लिखी, तो अब आपको सोचना है कौन से प्रेपोजिशन लिखें। तो देखो रिस्पॉन्सिबल जब हम होते हैं किसी चीज़ को लेकर, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी किस चीज़ को लेकर होती है, इसके लिए हम प्रेपोजिशन यूज करते हैं फॉर। वाई, मान लो मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, देन वाई, रीजन क्या, क्यों रिस्पॉन्सिबल हूँ, ठीक है। तो रीजन या पर्पस की प्रेपोजिशन अभी मैं आपको बता रहा था फॉर होती है, तो हमें यहाँ पे फॉर प्रेपोजिशन लिखनी पड़ेगी। अच्छी बात यहाँ पर ये कि जो हमने रिलेटिव प्रोनाउन यूज किया ना वो विच है। विच रिलेटिव प्रोनाउन जो होता है, हम अगर वो किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो तो हम प्रेपोजिशन को उससे पहले भी लिख सकते हैं और रिलेटिव क्लॉज के एंड में भी लिख सकते हैं। दैट के साथ में रिलेटिव क्लॉज के एंड में ही लिखनी पड़ती है, फॉर के साथ हम पहले या बाद में कहीं भी लिख सकते हैं। तो आप चाहो तो फॉर पहले लिख दो, for which they are responsible, या ऐसे लिख दो which they are responsible for, तो आप लास्ट में भी लिख सकते हो, पहले भी लिख सकते हो, that is up to you. इस बार मैं पहले लिख देता हूं, ठीक। नेक्स्ट में जाइए। Recently I came to know about some tribal practices that no sensible person will ever believe. अब हम, मैं कह रहा हूं कि रिसेंटली मैं, मुझे कुछ ऐसी ट्राइबल प्रैक्टिसेस के बारे में पता चला है जिन्हें कोई भी सेंसिबल पर्सन बिलीव नहीं करेगा। ठीक, अब आप ध्यान से देखिए, ये जो पूरी क्लॉज हमने लिखी है ये एक रिलेटिव क्लॉज है। कैसे पता चल गया रिलेटिव क्लॉज है, फिर से समझ लेना। ये रिलेटिव क्लॉज बच्चे इसलिए है क्योंकि ये जो पूरी क्लॉज है वो इससे पहले लिखी गई मेन क्लॉज के नाउन प्रैक्टिसेस का, सम ट्राइबल प्रैक्टिसेस जो है ना, ये एंटीसीडेंट है, ये उसी का डिस्क्रिप्शन है कि ऐसी ट्राइबल प्रैक्टिसेस हैं जिनको कोई भी सेंसिबल पर्सन बिलीव नहीं करेगा। अब आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे will ever believe हमारी फाइनाइट वर्ब है, will ever believe जो है ये फाइनाइट वर्ब है, ठीक। नो सेंसिबल पर्सन इसका सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है। दैट जो है ये हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है। अगर हम इस रिलेटिव प्रोनाउन को बिलीव वर्ब का ऑब्जेक्ट मान लें तो ये सेंटेंस सही है, कोई मिस्टेक नहीं है। लेकिन अब एक समस्या है, बिलीव वर्ब जो होती है, मैंने आपको फिर से एक बार बता देता हूं, ये कॉन्सेप्ट एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, मतलब एक ऐसा यूज मैं आपको समझा रहा हूं, एक ऐसे यूज के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा रहा हूं जिसको समझने के लिए आपके बेसिक्स क्लियर होना जरूरी है। अगर आपके बेसिक्स क्लियर नहीं होंगे तो आप वो सारे सिंपल कॉन्सेप्ट जो मैं बार बार आपको रेफर कर रहा हूं, ठीक है, वो आप समझ नहीं पाओगे, वो आपके वो क्लियर होने चाहिए। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि इंग्लिश को हमें समझ कर सीखना चाहिए, उससे ये टाइम तो लगता है लेकिन क्लियर हो जाती है ओवर the time. अगर आप सही पर्सन से पढ़ेंगे, सही तरीके से पढ़ेंगे तो ये क्लियर हो जाएगी, टाइम तो देखो लगता है, ठीक। लेकिन अगर आप सही तरीके से नहीं पढ़ेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस याद करते रहेंगे, उनके आंसर्स याद करते रहेंगे, जो पढ़ोगे उसे याद कर लोगे बजाय समझने के, तो फिर इस तरीके की चीज़ें समझनी बहुत मुश्किल हो जाती हैं, चाहे हम दस साल पढ़ें अपनी लाइफ में, चाहे बीस साल पढ़ें। अगर हम सही ढंग से पढ़ेंगे और सही तरीके से हमें पढ़ाया जाएगा तो टाइम तो लगता है, साल भर लग सकता है, लेकिन फिर इंग्लिश क्लियर हो जाती है। ओके, तो अब क्या है कि जो बिलीव वर्ब होती है, अगर हम दैट को इसका ऑब्जेक्ट मान लें तो ये सेंटेंस सही हो जाएगा, क्योंकि हमारा दैट जो रिलेटिव प्रोनाउन है उस वर्ब का ऑब्जेक्ट मान लिया जाएगा, सही हो जाएगा। अच्छा, होता क्या है, तुम में से ज्यादातर बच्चे बात जानते होंगे कि बिलीव वर्ब ट्रांजिटिव होती है। अगर इसका मतलब हो टू कंसीडर समथिंग ट्रू, किसी बात को सच मानना, ठीक है। जैसे किसी पर्सन ने आपको कोई कहानी बताई, आपने वो कहानी सच मान ली कि ऐसा हुआ होगा, then you believe the story, ठीक। लेकिन बिलीव वर्ब इंट्रांसिटिव भी होती है और हम इसके साथ में प्रेपोजिशन इन यूज करते हैं। अगर बिलीव का मतलब हो, ठीक है, अगर बिलीव का मतलब हो किसी बात को सपोर्ट करना, उसको सही मानना। जैसे बहुत से लोग होते हैं एक गवर्नमेंट के सपोर्टर होते हैं, वो उस गवर्नमेंट को सपोर्ट करते हैं, उन्हें लगता है गवर्नमेंट अच्छी है, सही है, सच नहीं सही है, they believe in that government. कुछ होते हैं नहीं मानते सही है, वो उसके अगेंस्ट होते हैं, अपोज करते हैं, they don't believe in the government, ठीक है।
तो बिलीव के साथ में हमें इन प्रेपोजिशन लिखनी भी पड़ती है, नहीं भी लिखनी पड़ती। अब हमें ये डिसाइड करना है क्या हम इस कॉन्टेक्स्ट में इस बिलीव वर्ब को ऑब्जेक्ट that को मान सकते हैं, तो आंसर है नहीं मान सकते। क्यों नहीं मान सकते? क्योंकि अगर हम बिलीव को ट्रांजिटिव वर्ब मान लेंगे तो बिलीव का मतलब होता है टू कंसीडर समथिंग ट्रू, कि किसी सच बात को सच मानना। अब मान लीजिए कोई पर्सन हमारा कहीं घूमने का हमने दोस्त गया और उसने वहाँ पे कुछ ट्राइबल प्रैक्टिसेस के बारे में उसे पता चला और उसने आके हमें बताया कि भाई वो ट्राइबल्स ऐसे ऐसे करते हैं, तो मतलब मैंने मान लो सच मान लिया, तो बिलीव यहाँ पे ट्रांजिटिव वर्ब हो गई, प्रैक्टिस उसका ऑब्जेक्ट हो गई, बात खत्म हो गई। लेकिन मैं कह रहा हूँ नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। नहीं होने की वजह ये वर्ड है सेंसिबल। फिर से बता देता हूँ, ये यूजेस आपको क्लियर तब होंगे जब आपके फंडामेंटल्स बेसिक्स क्लियर हैं। अब इसको आप प्रमोशन मत मानना, ठीक है। बहुत सा बच्चा होता है सोचेगा प्रमोशन है, लेकिन अगर मैं ये बात नहीं बताऊंगा तो हो सकता है आप में से कुछ बच्चे जान ना पाएं। जिन बच्चों के बेसिक्स या फंडामेंटल्स अभी तक क्लियर नहीं है, जिनको लगता है कि नहीं उनको फंडामेंटल्स बेसिक्स पर भी और काम करने की ज़रूरत है, रिवाइज करने की या प्रैक्टिस की उन्हें ज़रूरत है, तो हम अपनी वेबसाइट पे, <laughs> देखो मैं फिर से बता रहा हूँ, इसको प्रमोशन मत मानना, ये मैं केवल इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सा बच्चा है उसको वास्तव में इन्फॉर्मेशन उस तक पहुँच नहीं पाती, तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ। तो हमारी वेबसाइट www.aseclife.com पर हम एक बैच लेकर आए, ठीक है, वो बिगिनर्स के लिए या जो अपने बेसिक्स, जो बेसिक यूजेस हैं लैंग्वेज के, उनको क्लियर करना चाहते हैं, जिससे कि इस तरीके के कॉन्सेप्ट्स उनको समझ में आ पाए, आ पाए, वो ये बैच उन बच्चों के लिए। उसकी फीस बहुत कम है, ओनली रुपीज़ 1100, केवल एक हज़ार एक सौ रुपये उसकी फीस है। वेबसाइट पे अवेलेबल है, 6 मंथ्स की वैलिडिटी है, कोई व्यू लिमिट नहीं है, आप किसी भी वीडियो को कितनी बार भी देखिए। 100 प्लस वीडियोज हैं, लेक्चर्स भी हैं और प्रैक्टिस भी है, वीओडी कोर्स है पूरा। आप अपनी सुविधा से देखिए, एक दिन में 4 वीडियो देख लीजिए, 5 देख लीजिए, वो आप अपनी सुविधा से देख लीजिए। सबसे अच्छी बात क्या है, सोने पे सुहागा क्या है? सोने पे सुहागा क्या है कि अगर आप उस बैच को ज्वाइन करते हो तो आपको लाइव डाउट डिस्कशन सेशंस मिलेंगे चैप्टर वाइज, जिनमें आप अपने उन बेसिक कॉन्सेप्ट्स को जो सिलेबस में पढ़ाए गए मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो, अपने डाउट्स पूछ सकते हो, और मैं आपको मतलब पूछ कर, ये नहीं टाइप करके कमेंट नहीं, आप पूछ कर डायलॉग के थ्रू, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि आपके बेसिक्स अभी इतने अच्छे नहीं हैं, उनको और क्लियर करने की ज़रूरत है या रिवीजन की ज़रूरत है या प्रैक्टिस की ज़रूरत है, ठीक है, तो आप उस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। अभी फीस कम है, फिर फीस बढ़ जाएगी, ठीक है। चलिए फिर वापस आते हैं कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। तो होता क्या है कि जो बिलीव वर्ब है ट्रांजिटिव होती है, नहीं भी ट्रांजिटिव होती है। अब हम इसको यहाँ पे ट्रांजिटिव मान सकते थे, बट समस्या क्या है कि वो जो सेंसिबल वर्ड लिखा ना उसकी वजह से नहीं मान पाएंगे। क्यों नहीं मान पाओगे? देखो मैं बताता हूं क्या होता है। अगर हम यहाँ पे सेंसिबल लिख रहे हैं तो किसी चीज को सच या झूठ मानने के लिए ना सेंसिबल होने की जरूरत नहीं होती है।
जैसे बहुत से लोग होते हैं वो भूत प्रेतों को सच मानते हैं, ठीक है, या वो आ, मतलब बुरा ना फील करें, लेकिन बहुत सी ऐसी कहानियां हैं अलग अलग धर्मों में पढ़ाई जाती हैं जिनका कोई सिर पैर नहीं है, लेकिन बहुत से लोग उनको सच मानते हैं। तो जो लोग सच मानते हैं वो कोई सेंसिबल थोड़ी हैं, ठीक है। तो सेंसिबल सच मानने के लिए, झूठ मानने के लिए सेंसिबल होना जरूरी नहीं है। सही गलत मानने के लिए, एक जजमेंट करने के लिए, एक डिसीजन लेने के लिए, एनालिसिस के लिए आपका सेंसिबल होना जरूरी है। तो यहां पर अगर हम सेंसिबल वर्ड यूज कर रहे हैं ना, तो हमें बिलीव का मतलब टू कंसीडर समथिंग ट्रू नहीं मान सकते। यहां पे हमें इसका मतलब मानना चाहिए टू सपोर्ट, कि वो ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जिनको कोई सेंसिबल पर्सन कभी सपोर्ट नहीं करेगा, जिनको कभी अच्छा नहीं मानेगा। सच नहीं, अच्छा नहीं मानेगा। सच तो कोई भी मान सकता है, उसके लिए सेंसिबल होने की जरूरत नहीं है। तो जब आपको ये कंफर्म हो गया कि इस कॉन्टेक्स्ट में बिलीव का मतलब टू कंसीडर समथिंग ट्रू नहीं है, तो फिर ये ट्रांसिटिव वर्ब नहीं है। अगर ये ट्रांसिटिव वर्ब नहीं है तो फिर दैट इसका ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता, और अगर दैट इसका ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। बिलीव के साथ प्रीपोजिशन यूज होती है इन। दैट से पहले इन लिख नहीं पाओगे, अगर विच लिखा होता तो हम लिख लेते इन विच। अब दैट के साथ इन पहले तो लिख नहीं पाओगे, तो यहां लिख दो। तो ये है हमारा आंसर। तो हमारा आंसर क्या हो गया? Recently, I came to know about some tribal practices that no sensible person will ever believe in. This is the answer. तो ये जो हमारा that relative pronoun है ना, ये फाइनाइट वर्ब का सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट नहीं है। ये इस रिलेटिव क्लॉज की प्रेपोजिशन इन का ऑब्जेक्ट है। तो ये आंसर है। नेक्स्ट आ जाइए। However, it doesn't affect the system that you depend for your livelihood. अब हमने किसी पर्सन से कहा however it doesn't affect the system that you depend for your livelihood. तो यहां पे ध्यान से देखिए, that you depend for your livelihood, ये हमारी रिलेटिव क्लॉज है, ठीक है। इस रिलेटिव क्लॉज में you subject है, डिपेंड वर्ब है, फॉर प्रेपोजिशन है और लाइवलीहुड इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब ये जो दैट रिलेटिव प्रोनाउन है ये भी सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट हो नहीं सकता क्योंकि सब्जेक्ट वो ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो ये डिपेंड वर्ब का ऑब्जेक्ट होगा, लेकिन वो भी नहीं हो सकता, depend verb is intransitive verb, ठीक है। जो बच्चे तुम में से जानते हैं ठीक है, जो नहीं जानते उन्हें मैं बता देता हूँ, डिपेंड इंट्रांसिटिव वर्ब होती है, इसके साथ हमेशा ऑन प्रेपोजिशन यूज किया करो। तो बिलीव तो ट्रांसिटिव भी होती है किसी कॉन्टेक्स्ट में, इंट्रांसिटिव भी होती है, उसके लिए हमें वो सेंसिबल वर्ड की मदद लेनी पड़ी थी। डिपेंड वर्ब इंट्रांसिटिव भी होती है, तो अगर ये वर्ब इंट्रांसिटिव ही होती है तो फिर आपको जो दैट है ना, इसको इसको ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा किसी प्रेपोजिशन का। अब वो प्रेपोजिशन यहाँ पे नहीं है, हमें पता है डिपेंड के साथ ऑन प्रेपोजिशन यूज होती है, तो आपको ऑन लिखनी है, दैट से पहले मत लिखना। अगर विच लिखा होता तो हम पहले भी लिख सकते थे, दैट के साथ लिखना तो रिलेटिव क्लॉज के बाद में लिखना। तो यहाँ लिखो, However it doesn't affect the system that you depend on for your livelihood. ठीक है, इसका मतलब हो गया you depend on the system, you depend on the system for your livelihood, कि आप इस सिस्टम पर निर्भर करते हो अपनी लाइवलीहुड के लिए, और उस सिस्टम पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट में जाइए, they have submitted a proposal that I think his partners will surely agree. अब यहां देखिए, that his partners will surely agree, ये एक रिलेटिव क्लॉज है। ये रिलेटिव क्लॉज जो है वो मेन क्लॉज में लिखे गए नाउन द प्रपोजल को डिस्क्राइब करने के लिए लिखी गई, इसीलिए हम इसे रिलेटिव क्लॉज कह रहे हैं। इस रिलेटिव क्लॉज में हमने एक और छोटी सी क्लॉज लिख रखी है, I think, जो कि ओपिनियन की क्लॉज होते हैं, हम इसको इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि ये हमारे सेंटेंस का इंटीग्रल पार्ट नहीं होते, तो आप इसको इग्नोर कर सकते हो कि I think यहाँ पे लिखा हुआ है। आप मान लो कि नहीं भी लिखा हुआ है, ये चीज़ें कंफ्यूज करने के लिए पेपर में लिख दी जाती हैं, बट आप इन्हें इग्नोर कर सकते हो एक तरीके से। अब देखो, that his partners will surely agree. अब ये जो हमने will surely agree लिखा है हमारी वर्ब है, हिज पार्टनर्स जो है उसका सब्जेक्ट है, दैट जो है ना ये एग्री वर्ब का ऑब्जेक्ट होना चाहिए, लेकिन एग्री वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि वर्ब इंट्रांसिटिव होती है। ठीक है, एग्री वर्ब जो होती है वो इंट्रांसिटिव वर्ब होती है, उसके साथ हम ऑन, टू या विद प्रेपोजिशंस का यूज करते हैं। ऑन का यूज करते हैं किसी मैटर या कंसर्न के लिए जहां पे हम वोटिंग कर रहे हो, ठीक है। विद का यूज करते हैं सेकंड पार्टी के साथ में जिसके साथ में हम एग्री कर रहे हैं, मतलब हमारे ओपिनियन इसके साथ में मैच कर रहे हैं। टू का यूज हम करते हैं एक्सेप्ट के सेंस में। एग्री टू एक्चुअली एक फ्रेजल वर्ब होती है जिसका मतलब होता है to accept something. You are offered something and you accept it, then you agree to it, you don't accept it, then you don't agree to it. ठीक है, तो यहाँ पे देखो प्रपोजल है, proposal is something offered, proposal भी एक तरीके का ऑफर ही होता है। तो यहाँ पे एग्री के साथ हमें प्रेपोजिशन लिखनी पड़ेगी टू, लेकिन वो टू प्रेपोजिशन जो हमने लिखनी है उसका ऑब्जेक्ट बनेगा that relative pronoun. That relative pronoun अगर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो तो प्रेपोजिशन रिलेटिव क्लॉज के एंड में आती है। एंड में आने का मतलब होता है यहाँ, they have submitted a proposal that I think his partners will surely agree to. ये जो टू प्रेपोजिशन है इसका ऑब्जेक्ट है दैट. दैट किसको रेफर कर रहा है? प्रपोजल को। तो इसका मतलब क्या हो गया? His partners will surely agree to the proposal. Next में the national capital has become a lawless city which corrupts, which corruption thrives. अब देखो which corruption thrives, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज है। इस सबऑर्डिनेट क्लॉज की वर्ब है थ्राइव, ठीक है, करप्शन है सब्जेक्ट, और ये विच है ना ये सिटी को रेफर कर रहा है, रिलेटिव प्रोनाउन है। थ्राइव भी इंट्रांसिटिव वर्ब होती है। थ्राइव के साथ में भी हम इन प्रेपोजिशन यूज करते हैं अगर हमें किसी पर्टिकुलर एरिया को रेफर करना है। जैसे यहाँ पे विच जो है वो सिटी को रेफर कर रहा है, तो सिटी क्या है? एक एरिया है, तो एरिया के लिए हम प्रेपोजिशन यूज करते हैं इन। तो इस विच को हमें इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। अब यहां पर अगर दैट लिखा होता तो हम इन लिखते थ्राइव के बाद रिलेटिव क्लॉज के एंड में, लेकिन विच लिखा तो हम पहले भी लिख सकते हैं। मतलब आप ऐसे भी लिख सकते हो the national capital has become a lawless city in which corruption thrives, या ऐसे भी लिख सकते हो the national capital has become a lawless city which corruption thrives in. अब जहां चाहो आप लिख सकते हो, मैं फिलहाल में यहां पर पहले लिख देता हूं।
नेक्स्ट समझिए, your parents can guess the path which you will have to tread in years to come. अब देखिए, which you will have to tread in years to come, ये हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज है। सबऑर्डिनेट क्या एक्चुअली रिलेटिव क्लॉज है, रिलेटिव लिखते हैं इसे। ये हमारी रिलेटिव क्लॉज है। एक मिनट बच्चों, मैं इसे भी रिलेटिव क्लॉज लिख देता हूं, ये भी रिलेटिव क्लॉज है, ठीक है। ये हमारे रिलेटिव क्लॉजेस हैं। इस रिलेटिव क्लॉज में हमने लिखा विच, जो हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है, कनेक्टिंग वर्ड भी और प्रोनाउन भी है। Will have to tread verb हो गई, ठीक है, ये सब्जेक्ट हो गया, इन ईयर्स टू कम एक अलग प्रीपोजिशनल फ्रेज हो गई। अब देखिए ट्रेड वर्ब जो होती है, आपने सुना होगा, इसके साथ में हम कई बार ऑन प्रीपोजिशन यूज करते हैं, कई बार नहीं भी यूज करते हैं। ये ट्रेड एक होता है T R A D E trade, जैसे W T O world trade organisation, ठीक है, वो अलग है, उसका मतलब व्यापार करना होता है। ये है T R E A D tread, इसका मतलब एक तो होता है किसी चीज के ऊपर अपना पैर वगैरह रख देना, ठीक है, वॉक करना, ये भी होता है, किसी रास्ते पे चलना वो भी होता है, ठीक। तो जो ट्रेड वर्ब है इसके साथ हम ऑन प्रीपोजिशन कई बार यूज करते हैं, अगर इसका मतलब हो to put your foot on something, किसी के पैर पे पैर रख देना है, किसी चीज के ऊपर पैर रख देना, तो उसको कहते हैं tread on. He mistakenly tread on the, on the on something, किसी भी चीज के ऊपर उसने पैर रख दिया। लेकिन अगर हम ट्रेड का यूज करें किसी पथ के सेंस में, जिस रास्ते पे लोग चलते हैं, तो ये ट्रेड वहां पे ट्रांजिटिव वर्ब होती है और इसके बाद में कोई प्रीपोजिशन नहीं यूज होती, ठीक है। अब ध्यान से यहाँ पे देखिए कि इसका जो ऑब्जेक्ट है ना वो क्या है, पथ। ये जो विच है ना ये पथ को रेफर कर रहा है, रिलेटिव प्रोनाउन, इसका एंटीसेडेंट पथ है, तो विच जो है पथ को रेफर कर रहा है। पथ के केस में ट्रेड ट्रांजिटिव वर्ब हो जाएगी। अगर ट्रांजिटिव वर्ब हो जाएगी तो जो विच है ना वही इस ट्रेड वर्ब का डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा। अगर ये इसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा तो प्रीपोजिशन की जरूरत नहीं, और ये सेंटेंस हमारा ऐसे सही हो गया, नो करेक्शन इज रिक्वायर्ड, ठीक। अब जिन बच्चों की बात अभी तक ना समझ में आई हो उनको मैं बता देता हूं। सीबीएसई में बहुत पहले एक पोएम हुआ करती थी, मतलब बहुत पहले का मतलब है जब मैं दिल्ली में आया था तो मैं शुरू में सीबीएसई के लिए, मतलब मैं पहले मैं यूपी में एकेडमिक्स के लिए इंग्लिश पढ़ाता था नाइन से ट्वेल्थ यूपी बोर्ड, ठीक। उसके बाद में जो दिल्ली आया तो दिल्ली में मैंने शुरू में एक डेढ़ साल सीबीएसई की इंग्लिश ही पढ़ाई, ठीक है। तो उस समय एक पोएम हुआ करती थी the, the road less trodden, ठीक, अब पता नहीं है कि नहीं है आज के टाइम में, मैं उसका एक रेफरेंस दूंगा उस टाइटल का। यहाँ पे आप देखो लिखा है लेस ट्रोडन, ये जो लेस ट्रोडन है ना, ये ट्रेड वर्ब की पैसिव फॉर्म है, पास्ट पार्टिसिपल एक्चुअली पैसिव है। इसका यूज हमने किया रोड के लिए। ठीक, अब जैसा कि हमें पता है कि पास्ट पार्टिसिपल जो होते हैं, जब हम उनका यूज किसी नाउन के लिए करते हैं तो वो नाउन उस पास्ट पार्टिसिपल में लिखे गए वर्ब के डूअर नहीं होता है, डूअर कोई और होता है, मतलब ट्रेड करने वाला कोई और रहा होगा, रोड नहीं रहा होगा, इसलिए हमने पैसिव फॉर्म यूज कर रखी है। बट इससे एक चीज और साबित हो जाती है कि अगर ये इस पैसिव फॉर्म का सब्जेक्ट है तो इसी फॉर्म की एक्टिव का ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा। भाई होता क्या है कि जो पैसिव फॉर्म में वर्ब का सब्जेक्ट होता है वो एक्टिव फॉर्म में वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है। ठीक है, तो अगर हमने पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म जो कि वर्ब की पैसिव फॉर्म होती है उसके साथ में सब्जेक्ट रोड को बना रखा है तो इसका मतलब सब्जेक्ट इसकी एक्टिव फॉर्म का ऑब्जेक्ट होगा। तो इससे आप ये समझ जाओगे कि जो ट्रेड वर्ब होती है जब उसका यूज हम किसी पाथ के लिए करते हैं जिसपे कोई पर्सन चलता है तो ये ट्रांजिटिव हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने पाथ ही तो लिख रखा है, ये विच पाथ को तो रेफर कर रहा है, तो ये जो ट्रेड वर्ब है वो यहाँ पे ट्रांजिटिव है, विच डायरेक्ट उसका ऑब्जेक्ट बन जाएगा, no preposition is required, the sentence is correct. Next पे जाते हैं। फिर हमने लिखा it has so high a maintenance cost that most customers go for its alternatives. अब आप ध्यान से देखेंगे ये जो हमने दैट के साथ में क्लॉज लिखी ना, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज तो है, ठीक है, लेकिन ये रिलेटिव क्लॉज नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है, ठीक है, वो रिजल्ट है, एडवर्ब ऑफ रिजल्ट है। तो इसमें जो हमने दैट लिखा है ना, ये रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है। तो अगर ये रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है तो ना तो ये वर्ब का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनेगा, ठीक है, ना ये किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। तो अब आपको प्रेपोजिशन लिखने की जरूरत नहीं है। It is, it has so high a maintenance cost, कि इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट इतनी ज्यादा है, तो उसका क्या रिजल्ट आता है कि किसी चीज की मेंटेनेंस कॉस्ट इतनी ज्यादा है that most customers go for its alternatives, की ज्यादातर जो कस्टमर्स होते हैं उसके अल्टरनेटिव को खरीद लेते हैं। मान लो आपको कोई एसी खरीदने जाना है या कोई कार खरीदने जाना है या कोई मशीन खरीदने जाना है, अब आप वहां पे ये भी देखोगे भाई इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट क्या है, तो पता चला इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट सबसे ज्यादा है, तो लोग फिर उसको छोड़ देते हैं, उसके अल्टरनेटिव्स को पिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो दैट के साथ हमने क्लॉज लिखी है ना, ये रिलेटिव नहीं है, ये एडवर्ब है, और ये एडवर्ब ऑफ रिजल्ट है कि उसके हाई मेंटेनेंस कॉस्ट होने का रिजल्ट ये आता है कि लोग उसको ना खरीद के उसके अल्टरनेटिव्स खरीद लेते हैं। तो अब तो इसमें किसी करेक्शन की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ऐसे सही है। नेक्स्ट में the freezing point is the temperature which the liquid and the solid are in equilibrium. अब हमने कहा कि जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो वो टेम्परेचर होता है जिसपे सॉलिड और लिक्विड जो होते हैं वो इक्विलिब्रियम में हो, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए, ये पॉइंट है, फ्रीजिंग पॉइंट लिखा है ना, तो उससे आप समझ गए ये टेम्परेचर किसे रेफर कर रहा है, पॉइंट को। तो अभी हमने क्या पढ़ा था, पॉइंट के लिए प्रीपोजिशन यूज होती है विच, तो ये जो सॉरी प्रीपोजिशन नहीं विच यूज होती है, पॉइंट के लिए यूज होती है प्रीपोजिशन that, तो ये रिलेटिव क्लॉज है, और ये जो रिलेटिव क्लॉज है ये टेम्परेचर को डिस्क्राइब करने के लिए लिखी गई है। अब ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो हमने आर लिखा है ये हमारी वर्ब है, linking verb. This prepositional phrase is the complement of this verb, वो इसका कॉम्प्लीमेंट है। The liquid and the solid उसका सब्जेक्ट है। तो ये जो विच है ना वो हमारी इस लिंकिंग वर्ब का ना सब्जेक्ट है ना कॉम्प्लीमेंट है, तो ये बनेगी किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। अब हमें पता है कि ये विच जो एक पॉइंट को रेफर कर रहा है, एक्चुअल में है क्या, ये जो फ्रीजिंग पॉइंट है ना, टेम्परेचर फ्रीजिंग पॉइंट को कहा जा रहा है। तो यहाँ पे टेम्परेचर किस चीज़ को रेफर कर रहा है, फ्रीजिंग पॉइंट को। तो ये विच किसको रेफर कर रहा है, पॉइंट को। पॉइंट की प्रेपोजिशन अभी मैंने आपको पढ़ाई थी, एट होती है। तो अब आपको एट लिखना है, चाहे विच से पहले लिख दो या रिलेटिव क्लॉज के एंड में लिख दो, या तो ऐसे लिख दो at which the liquid and the solid are in equilibrium, या ऐसे लिख दो which the liquid and the solid are in equilibrium at. तो चाहो तो एट यहाँ पे लिख दो, चाहो तो पहले लिख दो। दैट होता तो हमें बाद में ही लिखना पड़ता, विच है तो हम पहले भी लिख सकते हैं, तो हमने पहले लिख दिया। नाउ दीज टू क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है, इनको तुम्हें अपने आप पढ़ना है, ये एक तरीके से आपके होमवर्क हो गया, ठीक है, ये, ये हो गया तुम्हारा होमवर्क। अब मुझे नहीं पता, मैंने एक्चुअली घड़ी नहीं देखी थी मैंने कब पढ़ाना स्टार्ट किया, तो लेकिन मुझे लगता है काफ़ी टाइम हो गया होगा, ठीक। तो अब मैंने एक लेक्चर पूरा आपको दिया है, इतनी बातें आपको समझाई हैं, तो अब आपसे ये अपेक्षा है कि भैया इन क्वेश्चंस को अपने आप पढ़ के खुद, खुद समझो, खुद देखो ये सही है या गलत हैं, और अगर सही गलत हैं तो क्यों गलत हैं और हम उनको कैसे सही कर सकते हैं। तो जो नाइन्थ और टेंथ क्वेश्चंस हैं इनको पढ़ना है, समझना है और इनके करेक्शन को कमेंट करना है, मतलब इनका जो भी करेक्शन है वो क-, मतलब आप, आपको कमेंट करना है, इसी वीडियो पे कमेंट कर देना। ये जो पूरा पीडीएफ है जो अभी हमने डिस्कस किया है ये आपको हमारे Telegram Channel से मिल जाएगा। अच्छा, Telegram Channel जो है उसकी आईडी ज़्यादातर बच्चों को पता होगी, ज़्यादातर बच्चों ने ज्वाइन कर रखा होगा, जिन्होंने नहीं ज्वाइन कर रखा मैं उन्हें बता देता हूँ, हमारे Telegram Channel की आईडी है एसेक English, एसेक English, ठीक है। वहाँ पर ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, प्रैक्टिस वगैरह के लिए सेव कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अच्छा, मैंने कहा था कि आप में से जो सिंसियर लर्नर्स हैं उनके लिए एक मैसेज है at the end of the video, तो मैं आपको मैसेज देता हूं। अगर आप इंग्लिश पढ़ाते हैं, पढ़ते हैं तो नहीं, ठीक है, अगर आप इंग्लिश पढ़ाते हैं और आप इस तरीके के और भी कॉन्सेप्ट्स को सीखना चाहते हो, पूरी इंग्लिश ग्रामर को, ठीक है, इसी तरीके से concept wise, independent concept wise सीखना चाहते हो और क्लियर करना चाहते हो, जिससे कि अपने बच्चों को जिन्हें आप पढ़ाते हो और बेहतर तरीके से कॉन्फिडेंस के साथ में, क्लैरिटी के साथ में, एनफ कॉन्सेप्ट्स के साथ में, ये तो मैंने आपके साथ में दस कॉन्सेप्ट डिस्कस किए हैं, मेरे इन सारे कॉन्सेप्ट्स पे फिफ्टी क्वेश्चंस मैंने तैयार किए हैं, हर एक कॉन्सेप्ट पे फिफ्टी क्वेश्चंस, ठीक है।
अगर आप चाहते हो कि आप कॉन्फिडेंस के साथ में अपने बच्चों को पढ़ा पाओ, आपके पास अच्छा कंटेंट हो, आपके पास में अच्छी डिलीवरी हो, आपके पास में अच्छा प्रेजेंटेशन हो, आपको किसी फ़ोन, किसी नोट्स की, किसी लैपटॉप की पढ़ाते समय असाइनमेंट की ज़रूरत ना पड़े, आपकी मेमोरी इतनी शार्प हो, आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड इतना अच्छा हो, ठीक है, कि आप चीज़ों को खुद ही डिलीवर कर पाओ, ठीक है, तो ऐसे लर्नर्स के लिए हमारा प्रोग्राम है। We have a special program for such advanced learners जो ऑलरेडी टीचिंग में एंगेज्ड हैं, प्रेफरेबली इन ऑफलाइन टीचिंग। जो ऑफलाइन टीचिंग करते हैं, ऑनलाइन वालों पर मैं भरोसा नहीं करता एक्चुअली, ये दिक्कत है थोड़ी मेरे साथ, ठीक है। तो अगर आप ऑफलाइन कोचिंग सेंटर अपना चलाते हो या किसी स्कूल कॉलेज में पढ़ाते हो और अपनी इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग को क्लियर करना चाहते हो, एकदम क्रिस्टल क्लियर करना चाहते हो, ठीक है, कॉन्फिडेंट होना चाहते हो, तो आप हमारे प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टीचर्स का जो प्रोग्राम है, दो तीन छोटी छोटी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, उनके बाद में आपको एनरोल किया कर लिया जाएगा प्रोग्राम में। अप्लाई करने के लिए आप जो व्हाट्सअप नंबर मैं यूज़ करता हूँ उस पर कॉन्टैक्ट करें। ऑफिस के ये नीचे लिखे गए नंबर ऑफिस के हैं, इन पर कॉन्टैक्ट नहीं करना है आपको। जो व्हाट्सअप नंबर मैं यूज़ करता हूँ double nine triple one nine one nine five nine, आप इस पर कॉन्टैक्ट करें, ठीक है। ये प्लस वन मैंने इसलिए लिख दिया क्योंकि अभी रिसेंटली हमारे पास मैसेज आते हैं कुछ ऐसे लर्नर्स के भी जो इंडिया से बाहर के हैं, ठीक है। तो हालांकि वो जानते होंगे लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कि आपको इंडिया का जो I S D code है प्लस नाइन वन वो भी ऐड करना होगा, और इस नंबर पर आप व्हाट्सअप मैसेज मुझे ड्रॉप करें। Only WhatsApp message, no calls, कोई कॉल वगैरह ना करें, ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है। तो आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज ड्रॉप करें कि मैं एनरोल करना चाहता हूँ, एनरोल होना चाहता हूँ कि जो हमारा प्रोग्राम है फॉर एडवांस लर्नर्स, बेसिकली वो टीचर्स के लिए, ठीक है, एडवांस लर्नर्स, मैं टीचर वर्ड नहीं यूज़ करना चाहता, अच्छा नहीं लगता मुझे यूज़ करते हुए, तो मैं एडवांस लर्नर्स कह देता हूँ, ठीक है। तो एडवांस लर्नर्स के लिए जो इंटरेस्टेड हैं वो इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप मैसेज ड्रॉप करें, तो मैं उनको बताऊंगा क्या क्या आपको क्या फॉर्मेलिटीज़ है, हमारी एक्सपेक्टेशंस आपसे क्या हैं, अगर आप हमारी एक्सपेक्टेशंस को मीट करते हो, ठीक है, तो हम आपको अपने प्रोग्राम में एनरोल करेंगे। और बस इतना ही, ठीक है। तो फिलहाल में ये आपके लिए मैसेज था, मुझे लगता है बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है, और ये आपका होमवर्क है, इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर्स कमेंट करने हैं यूट्यूब पर ही। ये Telegram Channel है, यहाँ से आपको ये पीडीएफ जो मैंने आपके साथ डिस्कस की आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए कॉन्सेप्ट्स के साथ में, नए क्वेश्चंस के साथ में। आज का लेक्चर कैसा लगा, ये क्वेश्चंस कैसे थे, ये कॉन्सेप्ट कैसा था, इसको बताने में संकोच ना करें और शर्माएं भी ना, दिल खोलकर कमेंट करें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks everybody, bye, good night, take care.